नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आरके क्लासेस में। आज हम लोग bihar special में पैंसठवीं bpsc pt में आए हुए प्रश्नों को देखेंगे। इसमें हम लोग अभी bihar special के सीरीज कर रहे हैं, तो इसमें देखिए कुल 26 प्रश्न ऐसे हैं जो बिहार से पूछे गए हैं। तो चलिए इसको शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, पास वाले बेल आइकन को दबाएं। कश्मीर घाटी के अंतिम मुगल शासक, मुस्लिम शासक यूसुफ शाह चक, जिन्हें मुगल सम्राट अकबर द्वारा बिहार में निर्वासित किया गया था, दफन है। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, नालंदा में। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि बिहार राज्य पर्यटन विकास निगम की टैगलाइन क्या है। देखिए प्रश्न किस तरह से पूछा गया है, कितना अच्छा प्रश्न पूछा गया है। तो ध्यान रखना है बिहार राज्य पर्यटन विकास निगम का जो टैगलाइन है ये है blissful Bihar, blissful Bihar. Next कहता है कि बिहार राज्य में गंगा के किनारे स्थित जिलों की संख्या कितनी है। तो ध्यान रखिए गंगा के किनारे कुल बारह जिले हैं। अगला सवाल, निम्न में कौन सा वन्यजीव अभ्यारण्य बिहार के मुंगेर जिले में स्थित है? बिहार के मुंगेर जिले में, तो ये है हमारा भीम बांध। भीम बांध कहाँ पर है? मुंगेर में है, ध्यान रखिएगा इस चीज़ को। कहता है वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार के किस जिले में सर्वोच्च लिंगानुपात दर्ज किया गया? सर्वोच्च लिंगानुपात तो ये दर्ज किया गया है गोपालगंज में। क्लियर है। आगे देखते हैं, निम्नलिखित में कौन सा जिला सबसे अधिक घने पतझड़ वाले वन क्षेत्र से घिरा है? तो ध्यान रखिए पतझड़ वाले वन क्षेत्र से जो सबसे ज़्यादा घिरा है वो है पश्चिमी चंपारण। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहार के किस जिले में गंगा नदी सबसे लंबी है? तो इसका सही जवाब है पटना में। अगला सवाल कि 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार के किस जिले में सर्वोच्च घनी आबादी प्रति वर्ग किमी दर्ज की गई है सबसे ज़्यादा? तो ध्यान रखना है वो है शिवहर में। क्लियर है। चलिए आगे देखते हैं। भागलपुर में नमक सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? बहुत अच्छा सवाल है, तो ध्यान रखिए भागलपुर में नमक सत्याग्रह का नेतृत्व महादेवलाल सराफ ने किया था, महादेवलाल सराफ। अगला सवाल, सन उन्नीस सौ उनतालीस में बिहार में अंबारी सत्याग्रह का नेतृत्व किसने किया था? तो देखिए अंबारी सत्याग्रह का नेतृत्व राहुल सांकृत्यायन ने किया था। हमारी जो bihar special की क्लास है उसमें आपको ये सारे चीज़ काफ़ी विस्तार से मिलेंगे।
तो उसको आपने नहीं देखा है तो ज़रूर देख लीजिए, फिर आपको ऐसे फैक्ट्स याद करने की आवश्यकता नहीं होगी। अगला सवाल क्या कहता है देख लीजिए आप कि बिहार में सर्चलाइट समाचार पत्र के संपादक कौन थे? तो ध्यान रखिए सर्चलाइट के जो संपादक थे ये मुरली मोहन प्रसाद, मुरली मोहन प्रसाद। आगे देखते हैं, कहता है कि बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व किसने किया था? ये सवाल तो प्रत्येक वर्ष आता है, कुंवर सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि असहयोग आंदोलन के दौरान बिहार में कृषकों का नेतृत्व किसने किया था? असहयोग आंदोलन के समय पर, तो ध्यान रखिएगा स्वामी विद्यानंद। स्वामी विद्यानंद ने असहयोग आंदोलन के दौरान कृषकों का नेतृत्व किया था। अगला सवाल, आधुनिक बिहार का निर्माता किसे माना जाता है? तो ध्यान रखिए आधुनिक बिहार का निर्माता सच्चिदानंद सिन्हा को माना जाता है। अगला सवाल, बिहार प्रांतीय किसान सभा का गठन किसने किया था? तो ध्यान रखिए बिहार प्रांतीय किसान सभा का गठन स्वामी सहजानंद सरस्वती के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि डच ईस्ट इंडिया कंपनी ने किस वर्ष अपनी फैक्ट्री पटना में स्थापित की थी? तो ये किया था सोलह सौ बत्तीस में। अगला सवाल कि बिहार में स्वराज दल का गठन किसने किया था? स्वराज दल का, तो ध्यान रखिए बिहार में स्वराज दल का गठन श्री कृष्ण सिंह ने किया था, स्वराज दल। अगला सवाल कहता है निम्नलिखित में कौन सा जिला धारवाड़ भूस्तरीय रचना वाला नहीं है? इसका सही जवाब है रोहतास। आगे देखते हैं, यह तो करंट अफेयर्स है, इस तरह के प्रश्न आपसे पूछा जा सकता है लेटेस्ट में भी, जो कि हम लोग आगे कर, कवर कर रहे हैं। नेक्स्ट देखिए, जनगणना 2011 के अनुसार बिहार में बाल लिंगानुपात था कितना? ये था हमारा 935, 935। आगे कहता है कि वर्ष 2017-18 के दौरान बिहार में तृतीय क्षेत्र की विकास दर, करंट अफेयर्स। नेक्स्ट देखिए, मौजूदा 17-18 में कीमत पर, मौजूदा कीमत पर सकल राज्य घरेलू उत्पाद, ये भी आपका करंट अफेयर्स। नेक्स्ट देखिए, यह भी करंट अफेयर्स है। बिहार दिवस का क्या महत्व है जो हर साल 22 मार्च को जो है मनाया जाता है? तो देखिए इसका सही जवाब हम लोग क्या दे सकते हैं, ये है 1912 में बिहार के बंगाल प्रेसिडेंसी से अलग होने की याद मनाने के लिए।
आगे देख लेते हैं, अगला जो हमारा सवाल होगा, ये ज़रूर आप ध्यान में रखें कि 22 मार्च को मनाया जाता है बिहार दिवस। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, किस राज्य को केंद्र सरकार द्वारा विशेष श्रेणी का दर्जा कभी प्रदान नहीं किया गया? तो ये बावन नंबर बिहार है, इसका सही जवाब है। तो ये हमारा था Bihar special all important previous year question. उम्मीद है आपने इसे रिवाइज़ किया होगा। इसमें हम लोग कोई विस्तार नहीं करते हैं, डिस्कस नहीं करते हैं, क्योंकि कम समय में आप प्रीवियस ईयर को कवर कर सकें। उम्मीद है ये लेक्चर आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। मिलते हैं अगले लेक्चर में। धन्यवाद।